हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sports With Ravishh. मैं हूं आपके साथ रवीश बिष्ट और आज मैं आपको आईपीएल से रिलेटेड बहुत अहम जानकारी देने वाला हूं। इनफैक्ट मैं चेन्नई सुपर किंग्स से रिलेटेड आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं। लेकिन दोस्तों, आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। एक और खास बात, Sports With Ravishh के नाम से ही टेलीग्राम चैनल है, तो टेलीग्राम चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए for latest news and information. साथ ही साथ दोस्तों, रवीश बिष्ट वन के नाम से मेरी इंस्टाग्राम आईडी और रैप्स टेन के नाम से मेरा ट्विटर अकाउंट, तो वहां पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आईपीएल को शुरू होने में अब एक महीने का ही ऑलमोस्ट वक्त रह गया है और सारी टीमें अपनी तैयारियों में लगी हुई हैं कि किस तरीके से वो अपनी प्लेइंग इलेवन बनाएंगी, क्या-क्या उनके फॉर्मूले होंगे, क्या-क्या स्ट्रेटेजी होगी। बीसीसीआई ने भी ऑलमोस्ट प्लानिंग कर ली है कि कहां-कहां मैचों का आयोजन कराना है, प्लेऑफ्स कहां कराए जाएंगे। इस बीच चेन्नई सुपर किंग्स के लिए बुरी खबर सामने आई और चेन्नई सुपर किंग्स के लिए बुरी खबर सामने आई थी India versus West Indies third T twenty मुकाबले में, जब टीम इंडिया के तेज गेंदबाज Deepak Chahar चोटिल हो गए थे गाइस, और चोटिल होने के बाद इंडिया वर्सेस श्रीलंका सीरीज से भी वो हट चुके हैं। हैमस्ट्रिंग इंजरी हुई थी और यह भी बताया गया था कि ये टीयर टू की इंजरी है, तो दो टीयर की इंजरी हुई Deepak Chahar को, और जिसका मतलब यह कि छह से आठ हफ्ते वो बाहर हो सकते हैं। लेकिन अब जो खबर आ रही है, जो डेवलपमेंट आ रहे हैं, उसके मुताबिक बहुत मुमकिन है या इस बात की संभावना है कह सकते हैं कि Deepak Chahar जो है वो आईपीएल के काफी सारे मैचेस को मिस कर सकते हैं। हो सकता है कि एंटायर आईपीएल को भी Deepak Chahar मिस कर दे, और अगर ऐसा होता है तो CSK की कैंपेन पर बहुत बुरा असर इसका दोस्तों पड़ने वाला है। बुरा असर इसलिए पड़ने वाला है क्योंकि CSK ने बहुत लंबी बोली लगाई थी, बहुत बड़ी बोली लगाई थी इनफैक्ट Deepak Chahar के लिए 14 Crore रुपए की बोली लगाई थी Deepak Chahar के लिए, और फिर चेन्नई सुपर किंग्स में Deepak Chahar आए थे। लेकिन 1.5 ओवर की गेंदबाजी वेस्टइंडीज के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में Deepak Chahar ने की थी, दो विकेट भी चटकाए थे, यानी खिलाड़ी फॉर्म में था, लेकिन उसके बाद उनकी हैमस्ट्रिंग इंजरी जो है वो सामने आ गई। राइट लेग में हैमस्ट्रिंग इंजरी उनको हो गई, इमीडिएटली वो बाहर चले गए। गेंदबाजी उन्होंने उसके बाद की नहीं थी। खबर ये आ रही थी कि Deepak Chahar फिट हो जाएंगे, उनको श्रीलंका के खिलाफ जो टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी उसकी टीम में भी ओरिजिनली सिलेक्ट किया गया था, लेकिन जैसे ही सीरीज शुरू होने वाली थी उससे पहले ही खबर आ गई कि श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में Deepak Chahar शिरकत नहीं करेंगे। फिर यह भी दोस्तों बता दिया गया था कि टीयर टू की इंजरी है उनकी, हैमस्ट्रिंग जो पुल हुआ है, यानी कि छह से आठ हफ्ते लग जाएंगे। छह से आठ हफ्तों का मतलब यह है दोस्तों कि मार्च के चार हफ्ते समझ लीजिए और चार हफ्ते समझ लीजिए अप्रैल के, तो बहुत बड़ा जो कह सकते हैं पोर्शन होगा आईपीएल का वो मिस हो जाएगा। और जैसा मैंने कहा कि अब संभावना ये भी जताई जा रही है कि एंटायर आईपीएल मिस हो सकता है, तो इससे डेफिनेटली CSK की कैंपेन को जो है बहुत बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि आपने 14 Crore रुपए खिलाड़ी पर इन्वेस्ट किए थे, खिलाड़ी पर लगाए थे, लेकिन वो खिलाड़ी अगर आपके लिए गेंदबाजी नहीं कर पाएगा या इस सीजन अवेलेबल नहीं हो पाएगा तो डेफिनेटली आपकी जो कैंपेन है वो प्रभावित होने वाली है। अब देखना पड़ेगा दोस्तों कि CSK किस तरीके से इसे मैनेज करती है।
डेफिनेटली Deepak Chahar भी बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि वो IPL को मिस करें, वो भी रिहैब करेंगे। और आपको पता है कि एनसीए नेशनल क्रिकेट एकेडमी बेंगलुरु में उनको रिहैब करना है, रिहैब प्रोसेस करनी है। अब देखना पड़ेगा कि कितनी जल्दी जो है Deepak Chahar मैदान में वापस आ पाते हैं। लेकिन दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, sad news for Chennai Super Kings, sad news for Chennai Super Kings fans, Deepak Chahar is not all right, is not fully fit right now and it will take six to eight weeks. मतलब IPL में बहुत बड़ा पोर्शन मिस करने वाले Deepak Chahar.